Rishi के पापा इंस्टा पे नाच रहे हैं, Rishi की सिस वीडियो बना रही है, हिमांशी रो रही है। यूट्यूब पर पता नहीं ये क्या चल रहा है। इतने दिनों बाद व्लॉग आ रहे हैं, उनमें भी इतना कन्फ्यूजन है, क्लियर करो क्यों व्लॉग नहीं आ रहे। इनकी लाइफ पब्लिक है, सबकी लाइफ पब्लिसिटी नहीं होती है। ये आज तो कुछ भी हैं, हम लोगों की वजह से ही हैं। यहाँ पर इतने सब लोग कमेंट्स करके पूछ रहे हैं कि बट ये लोग बिल्कुल चुप हैं, क्यों रिप्लाई नहीं, कुछ नहीं, अपडेट नहीं, थोड़ी तो रिस्पेक्ट देख दिखाओ यार। लास्ट टाइम की तरह इस बार भी यही सब कुछ। तो हेलो दोस्तों, जैसे कि आपको पता है glam couple हैं जो आप सभी जानते हैं, हिमांशी और Rishi को काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर थे और इनकी शादी भी लव मैरिज थी और काफ़ी अच्छे से इनकी लाइफ चल रही थी। बट पिछली बार की बात आपको याद होगी जब glam couple अलग हुए थे, सेपरेट हुए थे और उसके बाद फिर इन्होंने कुछ भी नहीं बताया था लोगों को, काफ़ी दिनों तक इनके वीडियो नहीं आए। उसके बाद लोगों को पता चला कि ये सेपरेट हो चुके हैं। लोग जब इनसे अलग-अलग तरह के कमेंट्स कर रहे थे तो ये किसी भी प्रकार के रिप्लाई नहीं दे रहे थे। बट उस टाइम पर Rishi ने अपना एक चैनल स्टार्ट कर लिया था और उस चैनल में उन्होंने स्टार्टिंग की थी, मतलब वो किस तरह से क्या-क्या, और उस तरह से वो रेगुलर वीडियो डालते रहे उस चैनल पर। लेकिन हिमांशी की तरफ से कोई भी रिप्लाई नहीं आ रहा था। बट जब लोगों ने बहुत ज़्यादा कहा तो एक हिमांशी की तरफ से ए, आता है और वो बिल्कुल छोटे से व्लॉग में कहती है कि वो Rishi और जो हिमांशी है वो सेपरेट हो चुके हैं। एक्चुअली में इनकी शादी, प्री वेडिंग, वेडिंग सब कुछ इतने बड़े धूमधाम से बनाई जाती थी और आजकल के व्लॉगर का वही समझ में नहीं आता है। जो लव मैरिज करते हैं, इतने कुछ करते हैं, पैसों के लिए हर व्लॉग डालते हैं, बट इनकी लाइफ सच में रियल होती नहीं है। जब तुम्हा-, तुम्हारी लाइफ अच्छे से होती नहीं तो क्यों आप क्यूटो क्यूटो और मोटो मोटो, आपने देखा होगा ना यूट्यूब पर फ्लाइंग बिस्ट की कहानी भी आपने देख ली होगी, आपने glam couple की भी देख ली होगी। जो इतना दिखते हैं ना कैमरे के सामने, सच में इनकी लाइफ में कुछ इतना अच्छा होता नहीं है। और ThatGlamGirl Himanshi Tekwani announce separation, उसके बाद उसने Separation का क्या था, एक वीडियो बनाई थी और लोगों को बता दिया था कि वो Rishi अलग हो चुके हैं और वो अब जयपुर में अकेले थी और वो Rishi अपने मम्मी पापा के साथ था। और आप सभी को पता है Rishi अभी भी जो भी वीडियो वगैरह बनाता है, उनका एक खुद का चैनल, उसकी बहन का खुद का चैनल है। Rishi ने जब वो Separation हुआ था पिछले साल, उसी समय चैनल ग्रोथ कर लिया था, मतलब 2-3 वीडियो में ही उनके 1 लाख सब्सक्राइबर कंप्लीट हो गए थे। और इस वीडियो, ये वीडियो एक ही दिन में 100 क्रॉस मतलब व्यूज आ गए थे। तो सब हिमांशी की वजह थे। बट इसका कहना है कि मैं हिमांशी की एडिटिंग करता था, इसको घमंड हो गया है, ये हो गया, वो हो गया है। बट हिमांशी ने अपनी तरफ से कुछ भी नहीं बोला था इनके बारे में। और इस तरह से इनका 4-5 महीने तक चलता रहा। उसके बाद ये लगातार अपने व्लॉग बनाता रहा। व्लॉग में ये अलग-अलग तरह के मतलब सारे रिलेशन से लेकर थंबनेल वगैरह डालता ताकि इनका चैनल अच्छे से ग्रोथ हो जाए। फिर लोगों को समझ में आ गया था सिर्फ ये पीआर स्टंट है और लोगों को मतलब ये अपना चैनल ग्रो करने के लिए सब कुछ कर रहे हैं, क्योंकि इनके व्यूज वगैरह आने कम हो गए थे। हिमांशी पहले मेकअप वगैरह के और डी I Y वीडियो बनाती थी, उनमें इतने अच्छे खासे व्यूज़ आते थे। पिछले सात साल से हिमांशी के अच्छे खासे मतलब चैनल ग्रोथ किया था, बट अचानक से फिर इनका चैनल अलग अलग तरह के जैसे व्लॉग डालने लगे थे, चैलेंजिंग वीडियो डालने लग गए थे, प्रैंक वीडियो डालने लग गए थे, फिर इनके व्यूज़ बहुत ज़्यादा डाउन आ गए थे। और यही होता है कि जब किसी के व्यूज़ वगैरह डाउन आने स्टार्ट हो जाते हैं तो अपने पीआर के लिए कुछ ना कुछ तो नया ड्रामा रचते हैं। तो लोग कह रहे थे कि शायद इस वजह से ही ये सेपरेट हुए हैं, सेपरेट होने का नाटक किया है इन्होंने, क्योंकि कुछ ही दिनों बाद हिमांशी और Rishi हैं वो दोबारा से पैचअप हो गया था। और फिर इनकी Rishi के नए चैनल पर इनकी एक वीडियो आती है कि दोबारा से वो मतलब न्यू लाइफ स्टार्ट कर रहे हैं। बस इसके बाद जो भी हिमांशी का बिहेव था Rishi के प्रति वो अच्छा नहीं था, क्योंकि बहुत सारी आप वीडियो देख लेंगे यहाँ पर गूगल पर सर्च करके देखेंगे, जैसे हिमांशी और Rishi की जो Separation के बाद की वीडियो है उनमें बहुत सारी शॉर्ट्स वीडियो आपको मिल जाएगी, जहाँ पर हिमांशी बिल्कुल भी कंफर्ट फील नहीं कर रही थी Rishi के साथ और कह रही है मतलब अब आप वैसे नहीं रहो, आपका बिहेव अच्छा नहीं लगता, आप कैमरा बंद करो, ये व्लॉग नहीं डाल सकते आप। तो इस तरह से इनका बिहेव बिल्कुल भी जिस ज़बरदस्ती हो रही थी, ऐसा लग रहा था कि हिमांशी को ज़बरदस्ती मतलब भेजा गया है वापस, क्योंकि आप सभी को पता है जो हिमांशी है वो एक जॉइंट फैमिली में रहती है और उनका परिवार बहुत ही ज़्यादा शांत स्वभाव का कह सकते हैं, सीधा साधा परिवार है। तो शायद उसी के प्रेशर में आकर हिमांशी ने पैचअप किया था, बट जो Rishi हैं वो काफ़ी ज़्यादा मतलब हाई फाई क्लास के हैं और एक मम्मा बॉयज कह सकते हैं, थर्टी ईयर के हैं, मम्मा बॉय हैं, मम्मी का अपना हर वो करते हैं ये। बट ऐसा नहीं होना चाहिए, जब आप अपनी मम्मी की इतनी रिस्पेक्ट करते हैं तो अपनी वाइफ की भी इतनी रिस्पेक्ट करनी चाहिए। वैसे तो Rishi अपने आप को बहुत ज़्यादा भोला भाला समझते हैं, मैं सीधा साधा हूँ, मुझे मतलब व्यूज़ वगैरह से कोई मतलब नहीं है, मुझे चैनल से कोई मतलब नहीं है। बट इन्होंने बहुत ज़्यादा फ़ायदा उठाया था उस टाइम पर जब हिमांशी अपने व्लॉग से बिल्कुल अलग हो गई थी, मतलब कुछ भी नहीं डाल रही थी और वो अकेले वहाँ पर रह रही थी। और ये अपने रेगुलर व्लॉग डाल रहा था, इसकी बहन भी रेगुलर व्लॉग डाल रही थी, इनके पापा वगैरह भी इंस्टा पर मतलब काफ़ी ज़्यादा एक्टिव थे, बट हिमांशी नहीं थी। और जिस लड़की ने पाँच से छः साल तक लगातार यूट्यूब पर मेहनत की थी, कहीं ना कहीं यूट्यूब ही इनके Separation की वजह बना है, क्योंकि ज़बरदस्ती व्लॉग बनाना, ज़बरदस्ती मतलब फोटो, क्या होता है कई बार माइंड नहीं रहता, अपसेट रहता है। और फिर इनका एक न्यू व्लॉग आता है ए न्यू बिगनिंग, और दोनों बैठते हैं। बट हिमांशी इस टाइम पर बिल्कुल भी मतलब वो वाली हिमांशी नहीं थी जो पहले हमें दिखाई देती थी। बट Rishi काफ़ी ज़्यादा खुश थे, मतलब बैक हो गया हमारा, सब कुछ अच्छा हो गया लाइफ में, मैं इनके बिना नहीं रह पाया, ये हमारे बिना, इस तरह से इन्होंने अपनी स्टोरी बताई थी। उनका चैनल इतना आगे जा चुका था क्योंकि रेगुलर व्लॉग डाले थे रिलेशनशिप को लेकर ही मतलब। और वहीं पर हिमांशी का चैनल वहीं की वहीं रुक गया था, क्योंकि ये डालती थी मेकअप वीडियो, क्योंकि इनकी ऑडियंस ज़्यादातर मेकअप देखने वाले ही थे। बट जब इन्होंने फिर व्लॉग वगैरह डालना स्टार्ट कर दिया तो इनके डाउन चले गए थे व्यूज वगैरह। बट लोग फिर इनको कहने लगे, फिर इनकी लाइफ मतलब थोड़ी सी सेटल हुई, सही ज़्यादा मतलब कुछ नहीं था, इतना चैनल ग्रो नहीं हो रहा था और ना ही कुछ व्यूज़ वगैरह आ रहे थे, ना ही रेगुलर वीडियो आ रहे थे इनके। तो बीच में ये मतलब गुम से हो गए थे यूट्यूब से, बट अब अचानक से फिर से ये खबरें आई कि दोनों अलग हो चुके हैं और काफ़ी ज़्यादा दिनों बाद लोग इनसे तरह तरह के कमेंट्स कर रहे, बट कोई भी रिप्लाई नहीं आ रहा था, ना इंस्टा से ना कहीं से। फिर अचानक से Rishi का तीन चार दिन पहले एक वीडियो आता है, Rishi सब कुछ बताता है कि ये हुआ मेरे साथ, ये हुआ, और वो मतलब हिमांशी के ऊपर ही आरोप लगाता है कि हिमांशी मेरे मम्मी पापा के ऊपर इल्ज़ाम लगा रही है, इतने अच्छे सास ससुर। और वहाँ पर जो मतलब बहुत सारे लोग कमेंट्स कर रहे हैं उनको भी वो लाइक कर रहा है, बट हिमांशी की तरफ से अभी भी कोई रिप्लाई नहीं आ रहा। बहुत सारे लोग वीडियो बना रहे हैं कि हिमांशी ने गलत आरोप लगाए अपने सास ससुर पर, बट हिमांशी ने ऐसा कोई वीडियो बनाया ही नहीं है। और ए न्यू बिगनिंग जो वीडियो था वो भी मतलब Rishi ने अपने चैनल से हटा दिया है और हिमांशी ने भी मोस्ट ऑफ अपने व्लॉग जो Rishi के साथ थे वो हटा दिए हैं। तो सब अभी ये कह रहे हैं अब इनका डाइवोर्स हो चुका है और जो भी इनकी मतलब पैचअप था वो सिर्फ कहीं ना कहीं हिमांशी के परिवार वालों की तरफ से किया गया था ज़बरदस्ती। एक्चुअली में उनके बाद जैसे इनका पैचअप हुआ था उनके बाद इनकी वो वाली मतलब बॉन्डिंग नहीं थी जो पहले हमें देखने को मिलती थी। और अभी Rishi जो मतलब कह रहे हैं कि मेरे मम्मी पापा जैसे, और बहुत सारे लोग कह रहे हैं कि इतने अच्छे सास ससुर, हमें देखो एक साइड की स्टोरी सुनकर कहीं भी ऐसा नहीं करना चाहिए कि लड़की गलत है लड़का गलत है। अभी बहुत सारे लोग यही कह रहे हैं हिमांशी बोलो और आपके बोलने का ये टाइम है। अगर आप सोशल मीडिया पर हो तो आप अपना पक्ष रखो। एक्चुअली में वैसे तो सब कुछ जो भी प्रोसेस होता है हम हमारा हम कुछ नहीं कर सकते, बहुत सारी चीज़ें होती हैं, वो प्रोसेस अपने आप हो जाएगा। बट एट लीस्ट लोगों को ये बात तो बतानी चाहिए कि जो लोग हिमांशी को गलत ठहरा रहे हैं तो हिमांशी को ये सही मौका है बताने का, लोगों को बताना चाहिए। गलत मत बोलो आप किसी के बारे में, बट आपको बताना चाहिए किस वजह से आप मतलब अलग हुए थे, क्या था। क्योंकि Rishi ने आकर तो मतलब हिमांशी पर इल्ज़ाम लगा दिए हैं और वो यही कह रहा है कि हिमांशी मेरे मम्मी पापा को गलत ठहरा रही है। भाई लोग गलत कमेंट कर रहे हैं तो इसमें हिमांशी की गलती नहीं है, आपके मम्मी पापा गलत हैं या हिमांशी। अगर आप सोशल मीडिया पर आ गए हैं तो इन सब चीज़ों को झेलने की भी क्षमता रखो, क्योंकि लोग कमेंट्स करेंगे। अगर आपको रुपए छापने हैं या जब आप तर, हर तरह के वीडियो बनाते हैं, हनीमून के, प्री वेडिंग के, वेडिंग के, हर ताम झाम के लोग बनाते हैं, आपको ये सब कुछ सहन करने का भी मतलब होना चाहिए।